आज Spider-Man November को रिलिज हुए तीन महीने से ज्यादा हो चुके है और अभी लोग Batman के बाड़े में बात कर रहे है मतलब Spider-Man का हईप खतम हो गया, ओके? खेर, स्वागत आप सभी के संचु बाबा के शरण में और आज मैं कंटेंट की कमी महसूस कर रहा हूँ इसलिए हम Spider-Man की सारे movies को रैंक करेंगे मैंने मतलब सारे Spider-Man movies देख रखा है हाँ ये, ये भी देख रखा है मैंने और इसे मैंने include नहीं किया इस वीडियो में इस वीडियो में जो films के list है मैंने अपने हिसाब से बनाया है तुम्हारा और मेरा opinion अलग हो सकता है और हाँ इसमें मैंने कोई animated shows या movies को include नहीं किया है इसलिए तुम's ultimate Spider-Man या Spider-Man into the Spider-Verse expect मत करना So 8th place में हमने rank कर रखा है The Amazing Spider-Man को 1977 वाला इस फिल्म के बारे में बात करने के लिए कुछ है नहीं मुझे YouTube पे free में मिला था मैंने देखा मुझे पसंद नहीं आया नमबर 7 Spider-Man Japan और Japanese Spider-Man और सुपाइदर मैन और निहोंजी स्पाइडर और ये TV स्रीज एक अपनी अलग लेवल में था मतलब आसान भाशा में explain करूँ तो Action Carmen जैसा शो है और जैपान के सारे तोकु साथ शोज ऐसे ही होते क्यूंकि ये एक जैपनिस शो है इसलिए इसमें साइफाई एलेमेंट्स काफी सारे है इनफेक्स टोड़े भी अपनी casual Peter Parker वाला नहीं है जिसमें radioactive spider काटती है नहीं इसमें एक spider planet से एक spider आके उसे powers देती है और एक intergalactic space आरो है इसके विलेज जापान भाई जापान फिर नमबर 6 में है इस फिल्म को लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं करते द्यू तो इस राइटिंग अब नमबर 5 में हाता है spider man 3 spider man 3 को अब तक की worst spider man movie माना जाता है I mean really, really इस फिल्म के एक ही drawback था जो की amazing spider man 2 का भी drawback था यही की कुछ ज्यादा ही विलेंज डाल दिया है I mean जैसे amazing spider man 2 में राइनो का कुछ जरूरत नहीं था वैसे ही इस movie में भी सिफ एक ही विलेंज का जरूरत अगर sandman को अगले पार्ट में डाल के सिर्फ Venom को ही main villain रखा होता तो यह film काफी अच्छा बनता Number 4, The Amazing Spider Man यह movie spider man reboot था और यह movie देखके सभी को लग रहा था कि इसमें director ने कुछ अलग करने के try किया है Like MJ के जगा Gwen Stacy फिर Peter Parker का skateboard चलाता है बट स्टिल अच्छी movie थी यह मतलब अपने sequel से तो बहुत यह अच्छा था Number 3, Spider Man Homecoming और Spider Man Far From Home जी हाँ मैंने दोनों films को same position में रखा है क्योंकि first of all Tom Holland Spider Man reboot का भी reboot था and secondly मुझे दोनों films एक जैसे ही लगता है वो ही कि Peter के पस Amiro वाले technology है Iron Man Homecoming में भी मदद कर रहा था और Far From Home में भी जहां वो मर चुका है उधर भी मदद कर रहा है बट स्टोरी टोनी स्टार्क और MCU का पार्ट होने के वज़े से यह दोनों film Number 3 स्पोर्ट पे है Number 2, Spider Man इस film के बारे में कुछ कहने के जरूरत नहीं यह film और इसके हरे characters आईकॉनिक है इस film के स्टोरी, सबके performances और dialogues आज भी लोग को पसंदाता है और आज भी इतने सारे Spider Man movies के आने के बाद भी लोग Toby Maygore को ही बेस Spider Man मानते हैं अब नमबर वन स्पोर्ट में भी दो फिल्म्स है एक तो No Doubt, No Way Home और दूसरी है Spider Man 2 No Way Home मैंने डेसेंटली देखा है और मुझे काफी पसंदाया है लेकिन Spider Man 2 साही में सिर्फ बेस्ट Spider Man movie नहीं है बलके इस वन अफ दे बेस्ट Super Hero Films I mean, Super Hero होने के लिए चो sacrifice करना पढ़ता है वो Spider Man 2 में दिखाया है और यही चीज़ No Way Home में भी दिखाया है No Way Home को मैंने नमबर वन स्पोर्ट में इसलिए अड़का है क्योंकि इसमें एक Grand Level की फैन सर्विस प्रोवाइट किया है इसमें सभी Spider Man movies की रेफरेंसेस है जिस वज़ए से लोगों को यह बहुत ज़़धा पसंदाया है और No Way Home मुझे परसनेल भी बहुत पसंदाया है क्योंकि इस फिल्म में पीटर पार्क और वो टोनी के टेकनलोजी से बाहर निकल कर अपनी परसनेल लाइफ को सैक्रिफाइस करके एक इंडिबंडेंट सूपर हीडो बनता है क्योंकि और ये दोनों ही फिल्म्स इसी आइडिया पे बेस्ट है जिस बज़े से ये दोनों ही फिल्म्स बेट स्पाइ़ मैं फिल्म्स है ये इंक्लूड नियूक या लिस्ट में वरना यही नंबर वन स्पॉर्ट में आता बाकी आज के लिए सिर्फ इतना ही और कुछ लोग के हिसाब से नोवे होम नंबर वन स्पोर्ट में आने लाइक मूवी नहीं है I mean मैंने अल्रेडी एक्स्प्रेंड कर दिया है कि ये फिल्म सब के लिए नहीं है बाकी बाकी